दोस्तों, Amazing Universe चैनल पर आज की वीडियो में हम इंडिया की सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के बारे में जानेंगे कि CBI Team के स्टाफ की भर्ती कैसे होती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों चलिए पहले CBI के बारे में जानते हैं कि क्या है ये। CBI देश की प्रमुख जांच एजेंसी है और इसकी स्थापना 1942 में स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट के रूप में हुई थी और CBI का headquarter CGO complex near Jawaharlal Nehru stadium New Delhi में है। और CBI एजेंसी के पास गंभीर मामलों की जांच करने और देश भर में पुलिस बल को भ्रष्टाचार से लड़ने में नेतृत्व और दिशा प्रदान करने की दोहरी जिम्मेदारी है और ऐसी एजेंसी का नेतृत्व करना वास्तव में एक सम्मानजनक बात है, जिसमें इस मिशन को पूरा करने के लिए देश के सर्वश्रेष्ठ मास्टरमाइंड इन्वेस्टिगेटर होते हैं। CBI एजेंसी का नेतृत्व डायरेक्टर द्वारा किया जाता है और यह डायरेक्टर आईपीएस अधिकारी होता है जो कि डीजीपी रैंक का होता है और डायरेक्टर का चयन दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट अधिनियम 1946 का सेक्शन 11 के तहत गठित एक हाई प्रोफाइल समिति द्वारा किया जाता है। जैसा कि लोकपाल और लोकपाल अधिनियम 2013 के माध्यम से संशोधित किया गया कि CBI में डायरेक्टर पद का कार्यकाल केवल दो वर्ष है और इस पद का कार्यकाल तीन साल और भी बढ़ाया जा सकता है। और डीएसपीई एक्ट 1946 का अनुच्छेद 12 के अंतर्गत CBI के स्टाफ में भर्ती इंडियन रेवेन्यू सर्विस के अधिकारी और आईपीएस अधिकारी यानी डायरेक्टर द्वारा की जा सकती है। और cbi Team में लगभग पुलिस के आईपीएस अधिकारियों और अन्य अधिकारियों को भी रखा जाता है। और CBI के स्टाफ में पुलिस लाइन के विभिन्न अधिकारी हैं, SDGP, ADGP, joint director, DIG, SSP, SP, additional SP, DSP, inspector and head constable और कांस्टेबल। और CBI में अन्य स्टाफ की भर्तियां एसएससी के माध्यम से और पुलिस प्रतिनियुक्ति के माध्यम से या आयकर विभाग या सीमा शुल्क विभाग के माध्यम से भर्ती की जाती है। एसएससी की फुल फॉर्म है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने जाना कि CBI की टीम में मैक्सिमम पुलिस लाइन के आईपीएस अधिकारी ही होते हैं और साथ में अन्य अधिकारी हेल्प करने के लिए होते हैं। और CBI की जांच लेबोरेटरीज में स्पेशल स्टाफ होता है जो कि बहुत ही एक्सपर्ट, हाई क्वालिफाइड और वेल एक्सपीरियंस्ड होता है। और दोस्तों ये थी CBI से जुड़ी जानकारी। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।